संदिपा कीचन में आप सभी का स्वागत है तो आज मैं बनाने जा रही हूँ सेव भाजी तो इसके लिए मैं सेव घर में बनाऊंगी तो आईए चालू करते हैं सेव भाजी बनाना तो शेव भाजी के लिए सामगरी चाहिए ये किसा हुआ नरियल है दो तिन टेबल स्पून उसके बाद ये दो मीडियम साइज के प्याज है और कसूरी मेथी और ये थोड़ी आधा टीस्पून खड़ी मेथी है तेश पान दो ये दोड़ा इलाईची सोफ है टीस्पून जी पाउंड दो तिन उसके बाद ये तेश पान बगार में फ्राई करते टाइम डालना है उसके बाद लसुन अद्रक का पेस्ट इसमें हराधनिया हरी मिर्च है जीरा है और ये हराधनिया उपर से डालने से और ये गोड़ा मसाला है और सेव बनाने के लिए ये मैंने आधा क पाउंड का टोरी बेशन लिया है नमक भागी धना पाउडर मिर्ची हल्दी अभी हम प्याज को देल गरम हो गया है अभी इसमें हम दो तेश पान डाल देते हैं और इसमें ये आज़ी डाल देंगे तो ये थोड़ी प्राउन होते आ रही है प्याश फोड़ी बेश्चे पाद इसमें नरियल का फिस डाल देंगे प्याश तोड़ी सी नाल हो रहे हैं इसमें अपन नरियल फिस डाल देते हैं पहले डाल दे तो वह जल जाता है मीडियम कर देते हैं फुरी फ्रेम ओप लॉंग खड़ी मेथी और काली मेरा चोड़ दोड़ा इलाइचे और जीरा से जो है वह अपन डाल देंगे कसुरी लेखी अब होते आ गया है मसाला इसको मिक्सर में पीस लेंगे तो यह ऐसा मसाला पीस लिए है अब तिन टेबल स्पून ऑईल डालेंगे यह मसाले की सबजी है तेल गरम हो गया है इसमें हम पेज़बान डालेंगे दाली जीरा इसमें हम पेज़बान डालेंगे दाली जीरा इसको थोड़ा होने देना है अब यह तीन मिनेट होगे इसको भूणते हुए अब यह लसन अद्रप और मिर्ची का पेस्ट डालेंगे हैं और धने का भी पाउडर डालेंगे एक यह चम्मच जो नौर्मन वटा है उससे बहन देगे और इसको भूणते है एक मिनिट जब तक लसन अद्रप का कच्चा पन ने निकलता तक तक इसको भूणते है अब इसको एक जड़ मिनिट हो गया है लसन का जो कच्चा पन है निकल गया है अब इसमें एक नौर्मल चम्मच लाल मिर्च फल्दी और गोड़ा मसाला गरम गोड़ा मसाला डाल देते हैं जो मिक्सर में अपने पीसे थे वो उसका पानी है तो यह मसाले में पानी डाल देते हैं और फुरा नमक स्वाधा नुसरा अब इस मसाले को अच्छा तेल खुटने दक पकाना है और थोड़ा पानी डालके इसको और भूलेंगो दो मिलिट जिससे मसाला बहुत टेस्टी बनता है अब यह मसाला अच्छा से भून चुका है अब इसमें अपन देड़ ग्लास पानी डालेंगे और थोड़ा भरा धनी डाल देखो यह मैंने बेशन जो ली है उसमें फल्दी डालूंगी और लाल मिर्च हल्दी जो आदा टी स्पून और यह मिर्ची है एक टी स्पून और स्वादा नुसाल नमवगाल आप इसमें अजवाइन भी डाल सकते थोड़ा सा और होटे जो रेडिमेट सेव होते हैं उससे भी बढ़िया यह सेव लगते हैं तो आप जरूर बनाईए इसको पानी से भीगाना है जैसे शेव के लिए बनाते हैं ना यह ज़्यादा गाड़ा है ना पत्ला है ऐसा बनाना है ग्रेवी उबल रही है इसको थोड़ा गैस मीडियम करनेते हैं मीडियम दो अब यह जो जारा है यह सब के घर होता है तो इससे हम सेव बनाएंगे उबलते पानी में इसको छोड़ना है करता है झाल करतू जर फ्रीच झाल तो ये सिर्व डाल दिये है अब इसको अच्छे से पकने देना है जब तक अच्छे पूरे से उपर नहीं आते इसको ढापकी रखेंगे पाच मिर्ट के लिए तो ये तयार हो गई है सेव की भाजी सेव भाजी तो इसको बन कर देते हैं तो ये तयार हो गई है घर के बनी हुई सेवभाजी तो आप जरूर बनाईए और मेरे चैनल को लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंड करें